जो हमें समझनी है question को करने से पहले इससे one more question भी ready होता है आपका MCU का BRS को हम bank reconciliation statement भी कहते है इससे पहले मैंने already video बनाया था BRS के उपर and BRS में क्या होता है एक passbook होता है cashbook होता है दोनों के अंदर जो difference आ रहे होता है उनको match करने के लिए bank reconciliation statement बनाया जाता है इसके अंदर जो cashbook होता है उसका debit balance होता है वो plus में होता है और credit balance minus को denote करता है और passbook में यह चीज़ उल्टी होती है ठीक है यानि debit balance minus में होगा credit balance plus में होगा debit balance को favorable balance भी कहते है credit balance को हम लोग unfavorable balance और overdraft भी कहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आप exam के एक दिन पहले हर एक chapter को पढ़के चले जाए या एक घंटे पहले revise कर ले तो आप YouTube channel subscribe कर सकते हैं आपको बहुत ज़्यादा benefit होगा आप exam के एक घंटे पहले भी सारे chapter cover करके जा सकते हैं कर सकते हैं